नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सब लोग ठीक हैं और अपने अपने घर से ये वीडियो देख रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको खास किस्म के tech news के बारे में बताने वाला हूं। Redmi, Realme, PUBG news, इसके अलावा कुछ और इंटरेस्टिंग न्यूज़, और साथ में इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि ये जो लॉकडाउन है जब ये ख़त्म होगा तो इसके बाद आपको कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए। कुछ लोगों ने मुझसे पूछा हुआ है कि बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा है जो लॉकडाउन के बाद आप खरीद सकते हैं, उसके बारे में जानकारी भी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहिए। Xiaomi अपना नया फिटनेस बैंड इंडिया में लॉन्च करने वाला है। इनफैक्ट लॉकडाउन के कारण हो सकता है कि ये जो लॉन्च है ये डिले हो जाए और ये जो नया फिटनेस बैंड है हो सकता है कि ये इस प्रकार का लगे। इसके बारे में मैं आपको जानकारी बाद में दूंगा, लेकिन ये प्राइसिंग के मामले में कॉम्पिटिटिव होगा। मतलब कि Realme ने जो हाल ही में अपना फिटनेस बैंड लॉन्च किया था उसके साथ में ये जो फिटनेस बैंड है कॉम्पीट करने वाला है। तो हमें इंतज़ार करना पड़ेगा कब ये इंडिया में लॉन्च होता है, इनफैक्ट कब लॉकडाउन खत्म होता है। उसके बाद में ये भी देखना होगा कि ये जो फिटनेस बैंड है, नया फिटनेस बैंड, इसका प्राइसिंग इंडिया में क्या होगा। अगली tech news भी Xiaomi की तरफ से है। आपको याद होगा Xiaomi बार बार ट्वीट कर रहा था कि 108 मेगापिक्सल का उनका जो कैमरा स्मार्टफोन है वो आने वाला है, जल्दी लॉन्च होने वाला है। लेकिन अगेन लॉकडाउन के कारण ये भी जो लॉन्च है ये डिले होने वाला है। लेकिन 108 मेगापिक्सल के बाद क्या Xiaomi 144 megapixel camera smartphones पर काम कर रहा है। मतलब कि जो नेक्स्ट स्मार्टफोन Xiaomi launch करने वाला है उसमें 144 मेगापिक्सल वाला कैमरा हो सकता है। अब सवाल ये आता है कि इतना ज़्यादा मेगापिक्सल का आम जनता क्या करने वाली है। कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। इतना ज़्यादा मेगापिक्सल का क्या आप उपयोग करने वाले हैं? हो सकता है कि आपके पास एक स्मार्टफोन हो जिसमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा हो या फिर 64 मेगापिक्सल का कैमरा हो। क्या आप वो जो हाई सेंसर है उसका उपयोग करते हैं या नहीं? कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। एक और ख़बर ये आई है कि Xiaomi true wireless earphones जल्दी लॉन्च कर सकता है और उसके अलावा Redmi AirDots 2 भी लॉन्च करने वाला है। अगर आपको याद होगा मैंने Redmi AirDots का रिव्यू किया था, बहुत ही बढ़िया ईयरफोन्स है, ट्रू ब्लूटूथ वायरलेस ईयरफोन्स। तो उसका जो नेक्स्ट वेरिएंट है Redmi AirDots 2 वो भी जल्द ही लॉन्च होने वाला है। Realme का अगला smartphone Realme X3 Super Zoom, इसके बारे में डिटेल्स भी गीक बेंचमार्क पर रिवील हो चुका है। ये जो स्मार्टफोन है जो लॉन्च होने वाला है इसमें Qualcomm Snapdragon 855 plus octa core processor का उपयोग किया गया है। अब ये जो प्रोसेसर है ये पुराना हो चुका है, 865 मार्केट में आ चुका है। तो जाहिर है कि ये जो 855 प्लस है इसका जो कॉस्टिंग है ये कम होगा और इसका ये मतलब भी है कि ये जो Realme X3 super Zoom smartphone जो है ये भी कंपैरेटिवली सस्ता होगा। सुपर जूम जो वर्ड का उपयोग किया गया है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो देखना होगा कि ये जो स्मार्टफोन है इस पर ऑप्टिकल जूम का उपयोग किस हद तक किया गया है। आपको क्या लगता है कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। दोस्तों बहुत ही कम ब्रांड्स हैं जो वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट देते हैं अपने प्रीमियम किस्म के स्मार्टफोन्स पर, लेकिन जो वायरलेस चार्जिंग का स्पीड होता है वो काफ़ी कम होता है। लेकिन ऐसा आगे चल के नहीं होने वाला है क्योंकि Oppo अपना नया वायरलेस चार्जिंग technology जल्दी लॉन्च करने वाला है। ये जो वायरलेस चार्जर है ये 40 watt fast charging support करता है, जो कि एज गुड एज जो नॉर्मल चार्जर्स हैं, फास्ट चार्जर्स, उनके जितना है। और इसे नाम दिया हुआ है AirVooc क्योंकि ये वायरलेस है इसलिए।
तो ये जो technology है ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। और दोस्तों मुझे आप बताइए कि क्या आप वायरलेस चार्जर पसंद करेंगे ख़रीदना या फिर जो नॉर्मल चार्जर है वायर्ड चार्जर वो ख़रीदना पसंद करेंगे। कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। दोस्तों हाल ही में एक खबर आई थी कि PUBG mobile अपना जो सर्विसेज है इंडिया में सस्पेंड करने वाला है और काफ़ी लोगों ने इसे शेयर किया है। इनफैक्ट PUBG खेलते खेलते। अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अब सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जब कभी कोई लीक्ड इन्फॉर्मेशन आता है तो उसके ऊपर तुरंत ही आर्टिकल्स बन जाते हैं, वीडियोस बन जाते हैं, बिना सोचे समझे, बिना कोई रिसर्च किए हुए। और इसी कारणवश जो लोग हैं वो भी काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं। इनफैक्ट ये चीज़ समझना भी बहुत ज़रूरी है कि ये जो PUBG mobile है ये सर्वर्स पर रन होते हैं और सर्वर्स पर भी कभी कभार मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन बहुत सारे मल्टीपल सर्वर्स होते हैं तो वो जो इम्पैक्ट है ज़्यादा करके पड़ता नहीं है। और आप में से काफ़ी लोग PUBG game खेलते होंगे, मैं भी काफ़ी खेलता हूँ और मैंने आज तक कभी भी ऐसा देखा नहीं है कि जो PUBG server है वो डाउन हो। तो दोस्तों PUBG mobile जो अपने सर्विसेज इंडिया में सस्पेंड करने वाला था, वो जो न्यूज़ है ये एक तरह से सही नहीं थी। इनफैक्ट इस प्रकार के बहुत ज़्यादा न्यूज़ आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पर और वेबसाइट्स पर। इसे कहते हैं न्यूज़ बनाना। और चलिए दोस्तों आखिर में मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, best smartphone to buy after lockdown. देखिए जब कभी कोई स्मार्टफोन लॉन्च होता है तो 15 दिन या फिर एक महीने के बाद वो जो स्मार्टफोन है वो आउटडेटेड हो जाता है, क्योंकि एक नया स्मार्टफोन मार्केट में आ जाता है। और अब क्योंकि लॉकडाउन शुरू हो चुका है, अब 21 डेज़ का लॉकडाउन है, आगे चल के पता नहीं कितना दिन और एक्सटेंड होने वाला है। तो अगर आप 21 डेज़ को एक महीना समझ के चले तो हो सकता है कि ये जो लॉकडाउन है आगे चल के 2 महीना 3 महीने भी जा सकता है। डिपेंड करता है कि लोगों की तरफ से कितना कोऑपरेशन आ रहा है। तो इस लॉकडाउन के दौरान अगर आपने सोच के रखा हुआ है कि आपको कौन सा स्मार्टफोन खरीदना है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जो भी आपने स्मार्टफोन सेलेक्ट किया हुआ है उसे अपने विश लिस्ट में रखिए, लेकिन इंतज़ार कीजिए नए स्मार्टफोन्स का लॉन्च होने का। मतलब कि ये जो लॉकडाउन है ये ख़त्म होगा, उसके बाद में बहुत सारे नए स्मार्टफोन्स लॉन्च होने वाले हैं। इनफैक्ट लॉकडाउन के पहले ही काफ़ी जो ब्रांड्स हैं उन्होंने प्रिपेयर करके रखा था कि वो अपने स्मार्टफोन्स लॉन्च करने वाले हैं, लेकिन क्योंकि अब ये जो लॉकडाउन है ये इम्प्लीमेंट हो चुका है और हो सकता है कि एक्सटेंड हो, तो जब कभी ये जो लॉकडाउन है ख़त्म होगा उसके बाद में आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नए स्मार्टफोन्स लॉन्च होने वाले हैं। सब जो ब्रांड्स हैं वो रेडी है अपने नए नए स्मार्टफोन्स को लेकर, और तभी आपको इतने सारे ऑप्शंस मिलेंगे, इतने सारे ऑप्शंस मिलेंगे कि ये जो पुराने ऑप्शंस है इन्हें फ़िलहाल तो आप साइड में रखिए। तो आज की तारीख में कोई सेंस नहीं बनता, और वैसे भी आप आज की तारीख में लॉकडाउन के समय कोई स्मार्टफोन नहीं खरीद पाएंगे, तो बेहतर होगा कि लॉकडाउन एंड होने का इंतज़ार कीजिए और उसके बाद में बहुत सारे जो नए स्मार्टफोन्स लॉन्च होने वाले हैं उनके लिए आप जाइए। और एक ख़ास चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब कभी आप कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स खरीदते हैं, जैसे कि मोबाइल फ़ोन हो या टीवी हो या कोई भी अन्य प्रोडक्ट, हमेशा लेटेस्ट प्रोडक्ट के लिए जाइए। उसके पीछे दो कारण होते हैं। एक तो ये कि वो जो प्रोडक्ट है, मतलब उसमें जो technology का उपयोग किया गया है वो लेटेस्ट है, आपको जो सपोर्ट है वो ज़्यादा दिनों तक मिलने वाला है, और उसके अलावा जो प्रोडक्ट है वो इतनी जल्दी आउटडेटेड नहीं होने वाला है। तो दोस्तों ये tech news आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।